नमशly का आजकर ऑकसीजन के वारे में बहुत सारी बात चित की जा रही है कि ऑक्सीजन लेवल कम होने पर ये करनाचिए वह करना चींगे ये खाओ वह खाओ तो सवाल यह, उड़ता है कि क्या आईरवेद में ऑक्सीजन नाम कोई शब्द आया भी है और अगर ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है किसी का तो वो क्या करें और जो लोग स्वस्त हैं वो कैसे अपने आपको मेंटेन कर सकें पूरी की पूरी जानकारी आज इस वीडियो में अगर सवकेथ आप सभी का ओज आईरवेद में जहां बात करते हैं शुद्र आइरवोत के बारे में आज का टॉपिक है आउक्सीजन oxygen करके शब्द क्या आयरवेद में आया है सबसे पहले वो जान लेते हैं तो आयरवेद में oxygen इस तरह का oxygen के लिए कहा गया है तो संस्रिश शब्द oxygen का विष्टनूपाद अमृतम कहा गया है इसके बारे मैं ऐसे कहा गया है कि यह outer जो world है ब्रह्मान से शरीर में लिया जाता है और gases exchange होती है वही कि यह बाहर जाता है अंदर आता है और उससे व्यक्ति जीवित रहता है तो oxygen का जो अगर हम संस्क्रित में बात करें तो उसके लिए शब्द आएगा विष्णुपाद अम्रितम जो कि शारंधर सहिता का इंफ्रेंस है अब सवाल यह उठता है कि oxygen के लिए हम करें जो जिनकी condition खराब हो रही है वो भी और जो नॉर्मल है वो भी सबसे पहले oxygen को समझने के लिए हमें प्राण वायू को समझना होगा प्राण वायू आईर्वित में हर चीज वात्पित कफ में कहा गया है यह क्लियर दुनिया में हर कोई जो भी बीमारी होती है उसका केवल एक और एक ही कारण है वह वात्पित कफ ऐसा आयर्वित कहता है कि चाहें किसी भी तरह के infection हो दुनिया में कोई भी बीमारी कहीं भी आ जाए उसको वात्पित कफ के टेगरी में डिवाइट करो उसके साब से treatment करो वात्पित कफ में से वात के जो पांच टाइप है प्राण उदान व्यान समान अपान यह पांच उसके नाम है उसमें से जो पहली वायू है प्राण वायू वह डिप साइड करेगी आपका oxygen level करें तो अब यह प्राण वायू को हम कैसे अच्छा रखें प्राण वायू जित लेकर आउंगा आज समझ देते हैं 5-6 कारण है जिसके प्राण वायू खराब होती है पहले यह तो पता होना चाहिए खराब क्यों होती है तब यह अच्छी रख पाएंगे तो पहला उन्होंने कारण है रॉक्षाद रॉक्षाद मतलब excess dryness जब भी बाड़ी में तो इस में से जो जल महाबूत है और वायू महाबूत है यह दो का जो combination होता है तो आपके शरीर में प्राण वायू बनती है तो जब भी भी अब यह जो जल है वो balance करने का काम करता है इस वायू को क्योंकि वायू का विशेश गुण क्या है हवा की main power क्या है dryness करना सुखा देना सूखा कर देना ठीक है सूखने की कारणी फाइब्रोस यह सब जो होने लग जाते हैं और फिर वह और डैमेज होके खतम हो जाता है तो जो सुखाने की पावर है वायू के अंदर है उसका यह जल है वह balance करता है इसलिए जब भी आप oxygen लेते तो आप ऐसे नहीं कि गया खोला तुरंग नाट में घुसा लिया उसके साथ एक वाटर के लिए छोटा सा आपने देखा होगा oxygen लेते हैं पानी में वह होकर आता है क्योंकि अब डायरेक और नहीं ले सकते तो उसके साथ में पानी का छोटा सा कैंग भी उसके साथ रखते हैं इसलिए जल महाभूत औ होगा और extra dryness होगी तब आपके जो लंग्स है वो damage होगे आपका जो रिदय है वो damage होगा और बाखी आपको तकलीफ होगी तो dryness से body को बचाओ कैसे dryness पैदा हो सकती body में continuous AC में बैठे रहना क्या होती है body dry होती है कि गिली हो जाती है तो आप देखा होगा AC में continue बैठेंग तो यह सारी चीज़े avoid करो या body के ऊपर कभी भी oil ने लगाना oil से पाप लगना ऐसे लगना कि नहीं oil में छूंगे नहीं यह सारी की सारी चीज़े आपकी body में dryness पैदा करेगी नमबर एक करण रुक्ष चीजों से बचो ऐसे उनका कहना है नमबर दूसरी चीज जो आपकी अपकी प्राण के लिए अच्छे नहीं है हम सभी जानते हैं सब चीज़ balance पर depend है जब आप यह नहीं करते तभी आपकी जो प्राण हुय आ झाहिए कृइन चाहिन की ज़ुआ पड़ती हैं तो डेली वयाम इंक्लूड होना चाहिए बॉड़ी में कम से कम 20-30 मिनट बट आपकी बॉड़ी के कंडिशन के हिसाब से और धी में वयाम आपके इंक्लूड बने चाहिए प्राणवायू खराब होने के उन्होंने तीसरे शब्द कहा है अत्याहार आप खाना सुबह उटके बीना प्यास लगें पानी पीना पानी हजम नहीं हुआ है कि फिर कुछ और लिक्विड युकिड ये जूस साथ मारे जा रहे हैं भैस के दूद वाली चाहिए पीना उस चाहिए के साथ बिस्किट टोज खाकरा वाकरा ये खाले ना वह हजम हुआ नही नहीं होने देना जब फूद डाइजस्ट नहीं होगा तो फूद डाइजस्ट होने के बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट जो टॉक्सिंस बनेंगे वह जाकर प्राणवायू की जगह क्या है आपका रिदय और आमाशय रिदय खराब हुआ आमाशय खराब गई इसलिए पेट खराब किया तो भी प्राणवायू खराब होगी फिर जितने लेना है लेते रहों आपने सोचा देखा होगा कि क्यों यंग लोग को इतनी जल्दी लेवल कम हो रहा है ऐसा क्या होते जा रहा है क्योंकि बॉड़ी में हमने इंफेक्शन के लिए पहले से मस्त कंडिशन बना अती लंगन भी अवाइट कीजिए कि भाई ठीक है नहीं ज्यादा नहीं खाना चीट तो मैं खाता ही नहीं होँ दिन भर ऐसे ही रहूँगा क्यों पानी पी के रहूँगा अती फास्टिंग भी नहीं अती यह भी नहीं दिन में दो बार की डाइट ठीक है यह प्राणवाय क्यों कि जगा पेट और रिदय है पेट को अच्छा रखिए पेट को जो भूब खुल के रखने दीजिए जिरने अश्नियाद ऐसे करके बहुत कमाल का शब्द है आई रवेद में कि जब भूब खुल के लगे पहला खाना हजम हो गया हो तो ही दूसरा कुछ भी खाओ चा खाने जब हजम हो जाएगा तो आपको धकार आएगी उसमें से कोई स्मेल नहीं होगी बॉड़ी में हलका पल्स लगेगा थोड़ा एनर्जी लगेगा पेट बेट साफ हो जाएगा या खाना खाने की डिजायर पैदा होगी नेचुरल डिजायर यह नहीं समोसा बटाटा बड़ा चिप्स विप्स देखा और डिजायर आगे नेचुरल डिजायर आएगी कुछ खाने की उसका मतलब है आपका खाना हजम हो गया है जिसको भी 4-6 घंटा लगता है तो जीरने अश्निया पेट को अच्छा रखने के लिए जब भूख लगे तभी खुलके खाना खा ऐसी चीज़ यूज़ करो जो कि छोटे सेल्स में भी जाकर वहां पर नरिश्मेंट दे सके और यह जो ड्राइनेस है पहले ही गोला कि प्राणव यूखराब ड्राइनेस के करण होती है उससे बच सके तो क्या करो कि यह तेल लो तीन तरह के तेल हो सकते हैं पहला जिनको व आगे का चेस्ट का यहां पे मालिश करो कोई घपते हैं आटका हुआ है तो वह निकलने में मदद होब ठीक है। है यह वात वालों के लिए विशेश उसूलोगा जिनको बहुत ज़दा कफ है बहुत ज़दा सर्दी खासी एकदम ब्लॉक रहता है नाक वाक पुरी जान रहती है उनको क्या करना है कि वह सर्जों का तेल लेंगे मस्टर ऑइल लेंगे उस मस्टर ऑइल के अंदर सिंधा नमक कीजिए जो पित्त हैं जिनको बहुत ज़दा गर्मी लगती है वह क्या करें अगर आपको पित्त है और स्वास की कोई तकलीफ नहीं तो आपको कुछ करने की ज़रत नहीं है केवल नारियल का तेल लो और नारियल का तेल लेकर आप पूरी बॉड़ी पर मालिश कर सकते हो जिनको गर्मी बहुत लगती है पसीना बहुत आता है उनके लिए यह सब ठीक रहेगा चल यह हो गया प्राणवायू के लिए दूसरी टेक्निक हम क्या कर सकते हैं तो इसमें भी हम तीन केटेग्री में डिवाइट करेंगे अगर वात किसी को जादा है तो वात के कारण किस को हिंदी में बुला जाता है वो यूसफुल है जिनको बहुत ज़्यादा सूखा पन है उनको यस्टी मदू वन फोर चमश लेना चाहिए और वन फोर चमश उनको लेना चाहिए उसके इंदर ची तो एक चुटकी सेंदा नमक डाल कर भी ले सकते हैं यह बहुत अच्छे से कर लें चाहिए वह दोनों प्राउब्लम के लिए यस्टी मदू यूसफुल हो जाएगी जिनको बहुत ज़्यादा ब्लॉग है उनको शीतो नाम का पावडर यूसफुल वह तो त्रीकर्टू नाम का सोठ मरेच पिपली ऐसे तीन चीजों से बनता है सोठ काली मिर्च और से तो इसको दो पिंच लेना है हनी में मिलाना है खाके लेना है हनी नहीं है तो गुड के साथ ले सकते हो दिन में दो से तीन बार तो जो एकसस आपके बॉडी में कफ है वो कफ निकल जाएगा ब्लॉक निकल जाएगा तो आपका ऑल्रीडी जो oxygen level और डाउन हो रहा है वह जो प्राण वायू है वह अच्छी हो जाएगी अब उसे oxygen बुलिए वह दोनों सेम ही है इतना क्लियर और emergency में अब हम क्या कर सकते हैं कि हमारे पास कोई और लास्ट नॉर्मल लोगों के लिए ठीक रखिए इस सबसे इंपोर्टन चीज है सुनने में क्या पुराने जबाने का बोल रहे हैं और नया करेंगी तो वही है ना जो आसे पांच-शार साल पहली थी तो उस बॉड़ी को बचाने के लिए जो नियम बोले हैं फॉलो कीजिए अब आते हैं जिनको एमर्जेंसी वाली कंडिशन है एमर्जेंसी कंडिशन के लिए आप का ऑक्सिजन लेवल कम हो रहा है डॉक्टर से कंसर्ट आप कीजिए मुस्ट इपॉर्टन चीज ऑक्सिजन लगाई एमर्जेंसी है एट्मस्पीर में जो ऑक्सिजन है वह 30% के आसपास या 21% के आसपास है बट जो आप नॉर्मल ऑक्सिजन लेते हैं वह 99% से ज्यादा है तो क्योंकि एट्मस्पीर से आप डारेक आपकी बॉड़ी ऑक्सिजन लेने में उतनी नहीं रह गई लंक्स की इसलिए आपको ऑक्सिजन लेवल है उनके लिए यूसफुल रहेगा 92 के ऊपर है तो आपको कोई कुछ करने के जड़त नहीं है एमर्जेंसी कंडिशन में एक टैबलेट शहद में घ्रस के दिन में दो से तीन बार शीतोपलादी चूण 14 मिलाकर खाने के पहले या बार बार रहा दस दस मिनट में थोड़ा चाटने के लिए तीन गोली तक दिन में दे सकते हैं इसकी एक्जेक मात्रा पेशन की कंडिशन पर डिपेंड करेगी तो जो आपके नजदी की डॉक्टर है उनको पूछ के आप यह कर सकते हैं और जो बाकी जो बोल्ड प्रिप्रेशन आईरवेद में बोले हैं स्वांसकाश चिंतामनी रस्वाश टाइप की चीज़ें वह ले सकते हैं एक बहुत ही कमाल की स्वांस्रोग में आएगी वह है अभ पाकी पेशन अगर लगा भी हो है तो भी उसके साथ उसको जो डाइट दे रहे हैं स्वासरोग के उपर क्या डाइट लेना चाहिए उसका वीडियो बनाकर रखा है लिंक में आपको दे दे रहा हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कनका सो जैसी चीज़ें मतलब आप आई स्वारण वसंत मालती जो मैंने एमर्जेंसी पेशन्स को भी दिया है और घर वालों को भी बचा के रखने के लिए दिया है तो इस तरह की चीज़ें अब्रगबस कंकास और बाकी बहुत सारी दवाई आयरविद में मिल जाएगी वह यूस करनी चाहिए पीने के लिए केव पानी पीजिए वह आपके लिए बहुत फायदा रहेगा पानी में कौन सा पानी पीना इस पर वीडियो डाला है स्वास रोग में या फिर नॉर्मली धनिया जीरा का पानी लो उसे उबालो 10-10 ग्राम धनिया जीरा लो एक लिटर पानी में डालकर हाफ लिटर करो वह पानी अब आपको बहुदा करें थंडा क्या हुआ जो पानी है जिसको कि पका हुआ पानी कहते हैं वह गरम प्रकृति के लोग भी सकते हैं बाकि जो फंदे में लोग और्स नुटे लोग नौनी ले सकते हैं उसमें डाल के लिए धन्या जीरा का पानी बना सकते हैं या सोंट का बना सकते हैं कि वह आधा चमठ लिया एग लिटर पानी में डालकर हाफ लिटर दिया वह पानी सिपसिप करके थोड़ी दोड़ी दिर प्रिया तुलसी का पानी पी सकते हैं इस तरह की चीजे कर सकते हैं क्या भाप की जरुरत होती है अगर आपको बहुत ज़्यदा कफे अग तो बिल्कुल नहीं वात और कफ वाले जो लोग है वो गुंबुरे पाली से स्नान कर सकते हैं और जिनको 92 के उपए उनको कुछ नहीं जो नॉर्मल उपाय बोले हैं वो किया तो प्राण के विशेश शब्द शुषु सहीता में वह प्राणायाम क्योंकि वायू के लिए ही प्राणायाम बना हुआ तो प्राणायाम में जो डीप ब्रीधिंग एक्सराइज़े वह आपको करना चाहिए जिसे कि आप लोम विलोम इस तरह के या लंबी स्वांस लेना स्वांस को छोड़के स्वांस को अंदर लेंगे और उसको पकड़के रखेंगे तो तीस सेकेंड में आपको पता चलेगा कि कितनी अच्छी है इस तरह के उपाय आप कर सकते हैं तो ऑक्सीजन के लिए आयरेद में विश्णूपाद अम्रितम यह तरह का शब्द आया है औ सबसे सेफेस्ट कौन सी चीजिन में से होगी तो शीतोपलादी जो अशुदी है वो सबसे सेफेस्ट आलमस्ट सभी के लिए यूसफुल हो जाएगी स्वस्त रहें मस्त रहें